अब अखिलेश जी को कुछ न कुछ बोलना है तो कोई न कोई बात बोल देनी है, बिना सिर पैर की बात बोल देनी है, जिसका, जिसकी जनता में कहीं कोई स्वीकार्यता नहीं है। देखिए, अरविंद केजरीवाल को भारत के संविधान पर कोई भरोसा नहीं है और बेवजह का ड्रामा सड़कों पर कर रहे हैं। और अगर उनके पास उनके निर्दोष होने का कोई तथ्य, कोई प्रमाण है तो उनको माननीय न्यायालय के पास जाना चाहिए। जितनी उम्र अखिलेश जी की होगी उससे भी ज्यादा समय से सार्वजनिक जीवन में परम श्रद्धेय आडवाणी जी हैं और देश की सेवा कर रहे हैं। देखिए, अरविंद केजरीवाल को भारत के संविधान पर कोई भरोसा नहीं है। ये संविधान विरोधी लोग हैं और बेवजह का ड्रामा सड़कों पर कर रहे हैं। भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे हुए हैं। अब वो दूसरे बहाने बनाकर बचना चाहते हैं, ऐसा कैसे संभव है? और अगर उनके पास उनके निर्दोष होने का कोई तथ्य, कोई प्रमाण है तो उनको माननीय न्यायालय के पास जाना चाहिए। उनके तीन वरिष्ठ पार्टी के नेता जेल में हैं, लंबे समय से हैं। अगर ईडी की कार्रवाई में कहीं कोई दोष होता तो क्या माननीय न्यायालय अब तक उनको जमानत नहीं देता? तो उनके वरिष्ठों की जमानत अभी तक नहीं मिल पाई है। ये इस बात का प्रमाण है कि जो भ्रष्टाचार का आरोप इन लोगों के ऊपर है वो सत्य है। और इस बात को अरविंद केजरीवाल जी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि जब हम ईडी के सामने जाएंगे तो हमारी पोल खुल जाएगी, हमें जेल जाना पड़ेगा। तो जेल जाने से बचने के लिए ये दुनिया भर का ड्रामा कर रहे हैं और कोई बात नहीं है। ईडी माननीय न्यायालय के पास ईडी गई है, अभी कोई दूसरे रास्ते पर सरकार जाती तो सरकार को आरोपित करते, सिस्टम को कटघरे में खड़ा करते। तो ईडी का फैसला अच्छा है, माननीय न्यायालय से आदेश लेकर अग्रिम कार्रवाई करें, ये ज्यादा अच्छा रहेगा।
सर, पर सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव का कहना है कि भाजपा सिर्फ ऐसा इसलिए कर रही है कि उनका वोट ना बिखरे।
अब देखिए क्या बताया जाए अखिलेश यादव जी और Samajwadi Party को आज पूरा देश इस बात का स्वागत कर रहा है। जितनी उम्र अखिलेश जी की होगी उससे भी ज्यादा समय से सार्वजनिक जीवन में परम श्रद्धेय आडवाणी जी हैं और देश की सेवा कर रहे हैं। सरकार के फैसले का अभिनंदन पूरे देश में हो रहा है, चारों तरफ इस बात की सराहना हो रही है और उनका विशाल व्यक्तित्व, उनकी समाज सेवा का एक जो लंबा कालखंड है, ये जो सर्वोच्च सम्मान उनको भारत सरकार ने दिया है, पूज्य मोदी जी की सरकार ने दिया है, ये आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनेगा। जो हमारे दूसरे लोग सार्वजनिक जीवन में हैं उनके लिए एक प्रेरणा का काम हो रहा है। आज सब लोग उसका अभिनंदन कर रहे हैं। अब अखिलेश जी को कुछ न कुछ बोलना है तो कोई न कोई बात बोल देनी है, बिना सिर पैर की बात बोल देनी है, जिसका, जिसकी जनता में कहीं कोई स्वीकार्यता नहीं है। उनके इन बयानों के सापेक्ष आप किसी से कोई बात पूछ कर देखिए, एक नॉन पॉलिटिकल आदमी भी उनकी बातों को किस तरह से लेता है यह समझ में आ जाएगा। तो इनको कुछ कहना है इसलिए कुछ कह रहे हैं और कोई बात नहीं है।
सर, जनगणना चाहती है लेकिन भाजपा इस जाति जनगणना करा नहीं रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने आप को ओबीसी के रूप में बताया था, ये सिर्फ राजनीति के कारण है जो भाजपा जो है राजनीति ओबीसी।
अब राहुल गांधी जी को शायद पता नहीं है कि इस देश में सबसे ज्यादा राज उनकी पार्टी ने किया है, देश में सबसे ज्यादा देश को चलाया है, देश में उनकी सरकारें बनी हैं। हम कह रहे हैं 2011 में जनगणना हुई तो क्यों नहीं जाति जनगणना करा लिए? 2011 से पहले उनको पिछड़े याद नहीं आ रहे थे या उनको पता नहीं था कि देश में पिछड़ा भी रहता है, गरीब भी रहता है, कमजोर भी रहता है? जब आज देश के पिछड़ों ने, कमजोरों ने, दलितों ने, आदिवासियों ने उनकी राजनीतिक हैसियत को कटघरे में खड़ा कर दिया है, तब आज उनको पिछड़े याद आ रहे हैं। तो इस तरह का ढोंग, इस तरह का नाटक मत करिए। आपको बहुत अच्छी तरीके से देश का पिछड़ा भी पहचान गया है, देश का दलित भी पहचान गया है, देश के हमारे जनजाति वर्ग के लोग भी पहचान गए हैं। पूरा देश आपके बारे में जान गया है कि इस देश से आपका कोई लेना देना नहीं है, ना ही पिछड़ों से कोई लेना देना नहीं है।
सर,
अब ओवैसी को देखिए क्या है कि अपने बिरादरी, अपने समाज, अपने आ, उसको आधार बना के राजनीति करना है। अगर ये भी नहीं बोलेंगे तो उनके समाज, उनके बिरादरी के लोग चौराहे पर खड़ा करके उनको नंगा करेंगे। इस बात के डर से उनको कुछ न कुछ, भाई मोदी जी की सरकार कोई फैसला करे, उसकी खिलाफत करना है इनको, है ना, मोदी जी की खिलाफत करना है, यही उनके राजनयिक राजनीति का आधार है। तो वो इसलिए बोलते हैं, उसको गंभीरता से लेने की आवश्यकता नहीं है।
सर एक आखिरी क्वेश्चन है, अभी कांग्रेस कह रही है ममता बनर्जी पर हमला कर रही है, वो कह रही है कि ममता बनर्जी अपना रुख इसलिए बदल रही है क्योंकि वो bjp से डरती हैं।
नहीं, अभी क्या गठबंधन बचा है क्या? अरे नीतीश चले गए, ममता बनर्जी जी चली गई, Samajwadi Party से लाठी रोज चल रही है अंदर, कहीं कुछ बचा नहीं है, गठबंधन उद्बंधन कहीं कुछ नहीं है। देखिए, हम लोगों ने पहले दिन से कहा था कि ये गठबंधन चलने वाला नहीं है, ये आपस में सिर्फ फिटोवल करेंगे और अभी चुनाव आने दीजिए, चुनाव आते आते ये एक दूसरे को गाली देते हुए नजर आएंगे। अभी तो राहुल गांधी कांग्रेस जो है ममता जी को कह रहे हैं, ममता जी इनको कह रहे हैं, अब नीतीश जी कुछ कहेंगे और ये लोग कुछ कहेंगे। ये आप देखते रहिए, चुनाव तक इनका कहीं कोई अता पता चलने वाला नहीं है। आपने कल देखा किस तरह से आसाम के अंदर पूज्य मोदी जी की लोकप्रियता सर चढ़कर बोल रही थी और उनके सामने ही मोदी जी का जयकारा लग रहा था।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।